हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर इस वक्त की सबसे बड़ी खबर में। मौसम को लेकर अभी अभी एक ताजा रिपोर्ट निकल कर आ रही है। Uttar Pradesh में अब फिर भारी बारिश के साथ तेज तूफान की चेतावनी। 35 से ज़्यादा जिलों में भारी बारिश को लेकर जारी किया अलर्ट, रहे सावधान। Uttar Pradesh में मानसून ने दस्तक दे दी है। गाजियाबाद, नोएडा सहित कई जिलों में झमाझम बारिश हो रही है। आज की शुरुआत भी तेज बारिश के साथ होगी। बारिश से लोगों को गर्मी से राहत मिली है। मौसम एकदम ठंडा हो गया है और सुहाना हो गया है। करीब 1.5 महीने से भीषण गर्मी और लू का प्रकोप झेल रहे यूपी के लोगों को अब राहत मिली है। इसी बीच मौसम विज्ञान विभाग ने जानकारी दी है कि यूपी में बारिश का सिलसिला अगले 4 से 5 दिनों तक ऐसे ही जारी रहेगा। आइए इसी बीच बताते हैं कि आज मौसम का हाल कैसा रहेगा, कहां कहां जारी किया गया है बारिश को लेकर अलर्ट। मौसम विज्ञान विभाग ने यूपी में आज से लेकर अगले 4 से 5 दिनों तक लगातार झमाझम बारिश, कहीं मूसलाधार बारिश को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है। इस दौरान अधिकतर इलाकों में गरज चमक साथ जोरदार बारिश होगी। मौसम में बदलाव और तेज बारिश से तापमान में कमी आई है। 24 घंटे में यूपी के तापमान में 3 से 4 डिग्री सेल्सियस तक की कमी दर्ज की गई है। जानकारी के अनुसार अगले 2 से 3 दिनों के भीतर मानसून पूरी Uttar Pradesh को कवर कर लेगा और पूरे Uttar Pradesh में तेज बारिश दर्ज की जाएगी। मौसम विज्ञान विभाग ने बारिश के साथ आंधी, तूफान और वज्रपात को लेकर भी चेतावनी जारी की है। कई जिलों में ऑरेंज, कई जिलों में येलो अलर्ट जारी कर दिया है। आइए आपको बता दें कि किन जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है और किन जिलों में वज्रपात को लेकर चेतावनी जारी की है। मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक नोएडा, गाजियाबाद, मेरठ, बागपत, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, पीलीभीत, बदायूं, बरेली, रामपुर, संभल, हापुड़, बिजनौर, शाहजहांपुर, बांदा, फतेहपुर, चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रतापगढ़, इलाहाबाद और जौनपुर में कई इलाकों में आंधी के साथ बारिश होने को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है। इसके अलावा आगरा, मथुरा, अलीगढ़, एटा, मैनपुरी, झांसी, ललितपुर, फर्रुखाबाद, इटावा, फिरोजाबाद, सीतापुर, हरदोई, कन्नौज, कानपुर, जालौन, महोबा, लखीमपुर खीरी, बाराबंकी, बहराइच, लखनऊ, रायबरेली, अम्बेडकर नगर, बस्ती, अयोध्या, गोंडा, श्रावस्ती, हमीरपुर, आजमगढ़, गोरखपुर, सिद्धार्थनगर, महाराजगंज, सोनभद्र, गाजीपुर, मऊ, बलिया, देवरिया, कुशीनगर, वाराणसी, मिर्जापुर और संत कबीरनगर में लगभग सभी स्थानों पर तेज आंधी तूफान के साथ भारी बारिश को लेकर मौसम विज्ञान विभाग ने चेतावनी जारी की है और इन सभी जिलों में रेड अलर्ट जारी कर दिया है। मौसम को लेकर यह भी खबर आ रही कि केरल के 6 जिलों में बीते दिन स्कूल और कॉलेजों की छुट्टी कर दी गई। इन 6 दिनों में भारी बारिश का संकट बना हुआ है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग IMD ने केरल के कई जिलों में भारी बारिश के लिए ऑरेंज, कहीं रेड अलर्ट जारी कर दिया है। दक्षिणी जिलों में भारी बारिश के बाद येलो अलर्ट जारी कर दिया है, जिसके चलते स्कूल बंद कर दिए गए हैं। वीडियो के अंत में आपको बता दें कि यूपी समेत उत्तर भारत के विभिन्न राज्यों में मानसून की एंट्री हो चुकी है। इससे पहले दक्षिण पूर्वोत्तर के आदि राज्यों में मानसून पहले ही पहुंच चुका था। इसकी वजह से देश भर में इन दिनों मूसलाधार बारिश का दौर शुरू हो चुका है। मौसम विज्ञान विभाग ने बताया कि पश्चिमी तटों पर अगले 4-5 दिनों तक भारी से बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा उत्तर पश्चिम भारत में आज से बारिश का दौर शुरू हो जाएगा और कल से मौसम में भयंकर बदलाव आएगा। इसी वजह से अगले 48 घंटे लगातार पश्चिम भारत के मैदानी इलाकों में मूसलाधार बारिश को लेकर मौसम विज्ञान विभाग ने चेतावनी जारी की है। वहीं यूपी में भी लगातार 4-5 दिनों तक बारिश को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी।